नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंग खन्ना हुमियोपथी क्लीनिक के इस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों आज हम बात करेंगे उस विशाय की जिसका बहुत दिनों से रोज उड़ता है रोज कुछ ना कुछ फोन आते हैं जो इस विशाय के होते हैं बात करेंगे ओनी स्कीन के विशाय में और आपको बताएंगे ओनी स्कीन को खतम करने की दूर करने की दस्कार-गर होमियोपथी दवाएं ओनी सातीयों जो आपका चेरा जो आप अपना पाना चाहते हैं उसको रोकने में बहुत बड़ा हिंडरेंस होता है जिसके ऐली स्थ 강 को खत्म करने कि अब को समस्य से निकालने की बताते हैं आपको होमियो पेथि में ऐली स्थे दूर करने की जिसके कारगर होमियो पेथिक दमाएं उस से पहले साथियों यह बतना दें कि आप कोई भी द Давай किसी डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करें कोई दभा ना लीजेगा क्योंकि जरूरी नहीं ये दभाऊ के लिए ठीक हो कि इसको साइड इफेक्ट हो सकता है तो दभा को प्रिस्कराइब कराने से के ही लें ऐसे ना लेो बताते हैं साथियों आपको ओयली स्किन को ठीक करने की 10 कारगर होमियोपेथी दवाएं सबसे इंपार्टेंट दवाओं में से एक जो होमियोपेथी में ओयली स्किन को दूर करने की है वहा है सल्फर Sulfur उस हर patient के लिए बहुत कारगर है जिसके चेरे पेटता ज्यादा oil secret होता हो कि चेरा गंदा हो जाता हो गंदा दिखने लगता हो उसी सिती में oily skin को खतम करने की बहुत कारगर दवा Sulfur है Sulfur के मरीज को नहाना नहीं पसंद होता है उसे मीठा काना बहुत पसंद होता है उसे सर्दी जाजा लगती है तो अगर इस तरह के symptom आप में हैं आपको लगता है कि यहाँ जो oily skin है वह आपके चेरे को गंदा लुक दे रही या आपके उसके काना pimples निकल ला है एकने निकल ला है तो आप सलफर बनियम के तीन खुराग पचपच मिट के फासले पर विकली ले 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 आप देखेंगे क प्रबरी शकीन भी खतम हो गया आपका दाने भी खतम हो गया और ऊपके चेरा च्मकने लगा फिर इक इच्चिती अ, कि इतनी ज्यादाूब्स केनल कि बहुत दाने आयों डानों जीद हो गया TV सितिया हो कि आमें में आपके बहुत ज्यादा ओलीः इकना हो रहा है और उसे निसान आपके दाने के आ गए तो सिस्टी को हुमोपहती में ठीक करने की बहुत कारगर दवा बर्बरिस सेक्टुफोलियम है अब बर्बरे सेक्टुफोलियम का मज़ट इंचर पांच बूंद एक चमच पानी में डालें उससे आप कॉटन से चेरे को लगा लें आप देखेंगे कि जो ऑईली स्कीन के कारण होने वाले एकने के स्कार हैं वहाँ भी खतम हो गए आपके ऑईली स्कीन भी ठीक हो गई यह नहीं आपके सिक्पीरन नार्मल होने लगा फिर ay getX Labour機 यह अथी साथी कि आपके फेस पे JAMES कि कि बहुत दाने निकल ले और फेस पोर हो गए तो अगर आपके ओयली स्कीन है और साथ में आपके फेस पोर हो रहे हैं गड़े हुए जा रहे हैं दाने निकलने से मवाद वाले पस वाले दाने निकल रहे हैं उसमें गड़े वोग जा रहे हैं जब बादाने ठीक होते हैं तो अगर यहाई स्थिती आपके है तो इसको ठीक करने के हुमियोपैती में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है सुराइनम आप सुराइनम वनियम के तीन कुराग पचपच मिट के फासले पर वीकली ले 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 आप देखेंगे कि आपका ओईली स्कीन भी खत्म हो गई आपके चेरे के गटे भी भर गए और आपका चेरा साफ और सुन्दर दिखने लगा पर साथी में बहुत अच्छी दबा आती है जो आपके फेस से फेस पोर से ओईल को रिमूब कर देती है तो अगर आपका बहुत जादा ऑईली स्कीन है और लगता है कुछ ग्रीशी स्कीन हो गई जमा हुआ है पूरा ओईल चेरे पर तो उसको ठीक करने के होगा पैठी में बहुत कारगर दबा है और दबा का नाम है नैट्रम्यूर अटिकम आपने नैट्रम्यूर अटिकम वन एम की तीन खुराक पचपच मिट के फासले पर वीकली ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका छेरा भी साफ हो गया और सारा ओईल पोर्स में जो है बहां फिर साथियों कि स्थिति आती है कि आपके बाड़ी के सारे ग्लेंट्स जादा एक्टिव हो गये हैं आपके हर चीज बढ़ी हुई और साथ में आपको ऑईली स्किन भी है तो अगर आपके बाड़ी के सारे ग्लेंट्स है और आपकी ऑईली स्किन है तो उसे स्थिति को ठी लुएट करने की होमियम पैथी में बहुत का गरदवा है बराइटा कार्बो निकम बराइटा कार्बो निकम आपकी जो गार्ट्ट गील्टी है आज पास आपके पड़ी हुई है घर्दन में वहाँ सब भी ख Swiftилась को भी खटम करदेगी और आपके चीहरे को इलिस स्किन को भी खटम करदेगी तो अगर और आपके सरीर में गनागरी होती है उनका स्कीन बहुत गाठिये होती है उनका स्कीन बहुत ओड़ी होता है तो Brighter Carb Drug of the Choice है यह आपकी गाठों को भी खतम करेगी और आपकी oily skin को भी खतम कर देगी एक condition आती है साथियों कि skin बहुत ज़्यादा oily हो गई, greasy हो गई, लगता है ग्रीस है इसी चेहरे पर लगा दी गई अगर उत्ती ज़्यादा oily skin आपके है तो होमियोपेथी में उस oily skin को खतम करने के लिए बहुत कारकर दवा है ब्राइनिया एलबा, ब्राइनिया एलबा 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बात दी जा सकती हो सिस्थिती में जब आपके बहुत ज़्यादा oily skin हो गई है, greasy skin हो गई है, पूरे सरीर पे सूजन आ गई है उस इस्थिती की बहुत अच्छी दवा ब्राइनिया है, आप ब्राइनिया 30 पावर में दो दो बून लेकर अपने oily skin को चेहरे के खतम कर सकते हैं फिर एक इस्थिती आती है सातियों की आपके skin बहुत oily है और उससे बहुत पसीना आ रहा है, तो अगर यहाँ इस्थिती है कि आपकी skin बहुत oily है, greasy है और बहुत पसीना आता है, तो हम्योपैथी में उस symptom को match करने की बहुत अच्छी दवा मर्सॉल है, मर्सॉल्यूबिलिस 30 पावर में दो दो बून दिन में टीन बार ले लें, आप देखेंगे कि आपका oily skin भी खतम हो गई और जो पसीना excessive आ रहा है वहाँ भी खतम हो गया, फिर एक स्थिती आती है सातियों की आपके oily skin हो गई और आपके constipation बहुत जादा है, अगर कबजियत है आपको बहुत ज करने के लिए और चेहरे के दानों को खतम करने के लिए बहुत कारकर दबाया, plumbum metallicum, आप plumbum metallicum 30 पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं, यह आपके constipation को भी दूर कर देगी, आपके oily skin को भी खतम कर देगी, और आपके दानों को भी खतम कर देगी, और आ आपके मन में कोई भी क्वेरी हो, तो आप हमारे WhatsApp नंबर 9411786300C94156380 या फिर YouTube notification panel में अपने question को लिख सकते हैं, हमें आपके question का संतोचनक जवाब देने में बहुत कुशी होगी, आपका हमारा साथ देने के लिए, साथ रहने के लिए, जूनने के लिए बहुत बहुत धन् अगर साथियों आपको हमारे या प्रियास पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो इस प्रियास को share करिएगा, इस वीडियो को share करिएगा, आपनी चैनल को subscribe करिएगा, बेल notification बटन को दवा कर सबसे पहले नया वीडियो पाते रहीएगा, आपका हमारा साथ देने के लिए, सा कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल